दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों मोदी सरकार ने दी गरीबों को बड़ी सौगात, अब उज्ज्वला योजना के तहत दोबारा नहीं भरवाना पड़ेगा गैस सिलेंडर। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को और विस्तार किया जाएगा। नई सरकार ने पांच किलो के गैस सिलेंडर की आपूर्ति को इस्तेमाल करने पर जोर दिए जाने की उम्मीद है। अगर ऐसा होता है तो इसका सीधा फायदा उन गरीबों को मिलेगा जो पैसे की कमी की वजह से उज्ज्वला स्कीम का सिलेंडर दोबारा नहीं भरवा पाते हैं। इस नई सुविधा का संकेत देते हुए सार्वजनिक क्षेत्र की एक ऑल इंडिया परमिट कंपनी के अधिकारी ने बताया है कि उज्ज्वला के तहत एलपीजी सिलेंडर साल में औसतन तीन बार ही भरवाए जा रहे हैं, जबकि राष्ट्रीय औसत करीबन सात बार का है। इसका बड़ा कारण शायद सिलेंडर की कमी है, क्योंकि रिफिल मुफ्त नहीं है। अधिकारी ने उम्मीद जताई है कि पांच किलो के सिलेंडरों को इस्तेमाल में स्थिति बदल सकती है। आपको बता दें कि मोदी सरकार का उज्ज्वला योजना के तहत आठ करोड़ गैस कनेक्शन बांटे जाने का लक्ष्य रखा गया है। अब तक सात करोड़ उन्नीस लाख कनेक्शन दिया जा चुका है, यानी तीस मई के बाद सौ दिनों के अंदर इक्यासी लाख गैस सिलेंडर और बांटे जाएंगे। इस बार यह लक्ष्य पूरा हो जाने के बाद उज्ज्वला योजना के तहत पांच किलो के छोटे सिलेंडर के इस्तेमाल पर जोर दिया जाएगा। अभी दिल्ली में ग्राहकों को चौदह दशमलव दो किलो के बड़े सिलेंडर की कीमत सात सौ बारह रुपए देना होता है, जबकि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम के तहत सब्सिडी के करीबन दो सौ पंद्रह रुपए वापस बैंक अकाउंट में आ जाते हैं। अभी पांच किलो का सिलेंडर दो सौ साठ रुपए में मिलता है और सब्सिडी के तौर पर जो बैंक अकाउंट में आता है वो करीबन अस्सी रुपए आते हैं। साल 2011 के जनगणना के हिसाब से जो परिवार गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं उन्हें उज्ज्वला योजना का लाभ मिलता है। माना जा रहा है कि उज्ज्वला योजना ने मोदी सरकार की सत्ता वापसी में अहम भूमिका निभाई है। राजनीति के जानकारों के मुताबिक उज्ज्वला के लाभान्वित महिलाओं के बीजेपी की अगुवाई वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के पक्ष में मतदान दिया है। इसका योजना के तहत सारे कनेक्शन महिलाओं के नाम पर दिए गए हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी सरकार दे रही है बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा, घर बैठे मिलेगी मदद। जी हां दोस्तों, दिन प्रतिदिन महंगाई बढ़ती जा रही है, इसकी वजह से पढ़ाई पर किया गया खर्च लगातार बढ़ता जा रहा है। माँ बाप की इस परेशानी को समझते हुए मोदी सरकार ने प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना शुरू की है। इस योजना के तहत सरकार बच्चों के पढ़ाई के लिए दो तरीके से मदद करेगी। एक तो केंद्र से दस से अधिक मिनिस्ट्री एवं विभाग के स्कॉलरशिप स्कीम के माध्यम से पैसा दिलाया जाएगा और दूसरा उन देश में पैंतीस बैंकों द्वारा चलाई जा रही पंचानवे लोन स्कीम के माध्यम से पैसा मिलेगा। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार की दस से अधिक मिनिस्ट्री की ओर से पढ़ाई करने वाले बच्चों को स्कॉलरशिप दी जाएगी। प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना के तहत इस स्कीम को एक प्लेटफॉर्म में लाया गया है।
प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना के तहत एजुकेशन लोन लेना आसान हो गया है। इस पोर्टल पर एजुकेशन लोन के कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म उपलब्ध कराया गया है। अब तक देश में 35 बैंकों के इस पोर्टल का एजुकेशन लोन की पंचानवे प्रतिशत स्कीम पंजीकृत की गई है। इसमें SBI, IDBI bank, bank of India और केनरा बैंक शामिल है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह पोर्टल कैसे भरना होगा। अगर आप प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको पोर्टल पर लॉगिन करना होगा, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। लॉगिन से आपको रजिस्टर करना होगा और लॉगिन करने के बाद आपको लोन के लिए अप्लाई करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार क्या क्या फायदे देगी। जी हाँ दोस्तों, छात्र छात्राओं के लिए एजुकेशन लोन से संबंधित सवाल एवं शिकायत हेतु ईमेल की भी सुविधाएं उपलब्ध है। लोन आवेदन की स्थिति को देखने के लिए डैशबोर्ड की सुविधा उपलब्ध है। बैंकों के शिक्षा लोन एवं अन्य स्कीम की तरह एक जगह जानकारी दी जाएगी। लोन लेने के लिए कॉमन प्लेटफॉर्म की वजह से छात्रों को एजुकेशन लोन के लिए सीधा इधर उधर भटकने का जरूरत नहीं पड़ेगा। आपको बता दें कि कैसे यह लोन को आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, विद्या लक्ष्मी योजना के रजिस्ट्रेशन पूरा करने के बाद आपको एक ईमेल आईडी एवं पासवर्ड मिलेगा। इसके बाद आप ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन कर सकेंगे। एजुकेशन लोन के लिए आप कॉमन एजुकेशन लॉगिन फॉर्म पर भर सकते हैं। विद्या लक्ष्मी योजना के तहत एजुकेशन लोन लेने के लिए आपको अपनी सुविधा के हिसाब से लोन के लिए आवेदन करना होगा। लोन मंजूर होने के बाद आपको इसी पोर्टल पर उसकी जानकारी मिल जाएगी और आपके खाते में पैसा आ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी सरकार अब देगी किसानों को दो लाख रुपए तक का नगद। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार कृषि उपज मंडियों में किसानों को व्यापारियों द्वारा उपज योग्य राशि बैंक प्रणाली से भुगतान नहीं करते हुए राशि के समय या अवकाश का लाभ लेकर के दुरुपयोग किया जा रहा था। नगद राशि देने वाले सीमा कम होने का बहाना कर व्यापारियों द्वारा किसानों को समय पर भुगतान नहीं किया जा रहा था, जिसके तहत किसानों की इसकी उपज का भुगतान समय से नहीं मिल पा रहा था। लेकिन अब मंडी अधिनियम की धारा सैंतीस दो के प्रावधान पर स्पष्ट रूप से यह है कि किसानों की इस समस्या और व्यापारियों की मनमानी पर अंकुश लगाया जा सके। अब किसानों को उनकी उपज के बदले दी जाने वाली राशि नगद राशि की सीमा को बढ़ाकर के करीबन दो लाख रुपए कर दिया गया है। वहीं व्यापारियों को शेष राशि उसी दिन किसानों के खाते में ट्रांसफर पद्धति से ट्रांसफर करना अनिवार्य कर दिया गया है। ऐसा नहीं करने पर संबंधित व्यापारी या फर्म का वैधानिक कार्रवाई करने का भी आदेश हो सकता है। आपको बता दें कि एक विभिन्न मंडियों में विभिन्न प्रकार की प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है। यहां तक कि यह जो खबर आ रही है वह मध्य प्रदेश में है, जिसमें किसान असंतोष व्यक्त करते हुए उन मंडियों की ओर अग्रसर हो रहे थे, तो वहीं मंडियों द्वारा आयकर अधिनियम के समय भुगतान नियम का हवाला देते हुए किसानों को मात्र दस हजार रुपए की नगद राशि प्रदान की जा रही थी।
शेष राशि बैंक ट्रांसफर पद्धति में किया जा रहा था, जिसमें व्यापारियों द्वारा रात के समय या अवकाश का बहाना बनाते हुए किसानों को भुगतान के लापरवाही की जा रही थी, जिसमें से कई मंडियों के किसानों की शिकायत के मिलने पर मंडी बोर्ड ने अब भुगतान को लेकर के यह निर्णय किया है। आपको बता दें कि अब जून से प्रत्येक किसानों के द्वारा बिक्री किए जाने वाले कृषि उपज का नगद भुगतान करीबन दो लाख रुपए किया जाना सुनिश्चित करे। इसके लिए अधिक भुगतान होने पर कृषकों को उसी दिन बैंक ट्रांसफर पद्धति से भुगतान किए जाने को कहा गया है। वहीं फर्म द्वारा दो लाख रुपए तक का नगद भुगतान नहीं किए जाने की दिशा में शिकायत प्राप्त होने पर संबंधित फर्म के विरुद्ध प्रशासनिक कार्रवाई की जाने की भी चेतावनी दी गई है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है मोदी सरकार की शानदार योजना, एक रुपए निवेश कर आपको मिलेगा दो लाख रुपए तक का लाभ। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार ने आम आदमी को ध्यान में रखते हुए एक खास योजना शुरू की है, जिसके तहत लोगों को इंश्योरेंस लेने में काफी आसानी होगी। ये इंश्योरेंस इतना सस्ता होगा जिसे गरीब से गरीब इंसान भी इसका लाभ उठा सकता है। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार ने प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का शुभारंभ किया है, जो सिर्फ एक रुपए महीने के निवेश पर आपको दो लाख रुपए तक का इंश्योरेंस देती है। इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको एक महीने में सिर्फ एक रुपया खर्च करना होगा, यानी एक साल में आपको सिर्फ बारह रुपए ही खर्च करने होंगे और आपको दो लाख रुपए तक का फायदा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के लिए अप्लाई करने के लिए आप फॉर्म या ऑनलाइन माध्यम से बैंक में जाकर के फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए किसी विशेष बैंक में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि आप इसके लिए किसी भी बैंक के जरिए यह इंश्योरेंस ले सकते हैं। पब्लिक सेक्टर के साथ प्राइवेट बैंकों में भी अपनी वेबसाइट पर इसके संपूर्ण जानकारी दी गई है। आपको बता दें कि इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको आवेदन के पास बैंक अकाउंट होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास खुद बैंक में खाता होना चाहिए, क्योंकि इसको इस योजना के लिए आपको रुपए जमा करने की जरूरत नहीं होगी और पैसे आपके अकाउंट में सीधे डेबिट हो जाएंगे, यानी कट जाएंगे। इस योजना से जुड़े फॉर्म के लिए आप W W W dot Jan Suraksha dot G O V dot I N पर डाउनलोड भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इस योजना का लाभ 18 साल से लेकर के 70 साल तक के कोई भी व्यक्ति, पुरुष हो या फिर महिला, इसका लाभ ले सकता है, लेकिन उसका बैंक में अकाउंट होना जरूरी होगा। यानी अगर आप इस बीमा को 18 साल से उम्र से अधिक हैं और आप 70 साल के हैं तो आपको सिर्फ छह सौ छब्बीस रुपए ही देने होंगे, लेकिन फायदे के रूप में आपको 2 लाख रुपए मोदी सरकार के द्वारा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जियो ने रमजान में दिया शानदार ऑफर, 2020 तक होगी वैधता। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस जियो ने जब से भारतीय टेलीकॉम जगत में कदम रखा है तब से बाकी कंपनियों के नींद उड़ गए हैं, क्योंकि जियो ने मार्केट में सबसे सस्ता और आकर्षक ऑफर उपलब्ध कराया है। जियो के कारण आज भारत में ग्राहक और गरीब वर्ग के लोग भी इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में भी जियो में हाई स्पीड 4G internet का सेवा उपलब्ध किया जा रहा है।
रिलायंस जियो में मौजूदा समय में भारतीय टेलीकॉम जगत में करीबन ढाई वर्ष पूरे कर लिए हैं। जियो ने साल 2016 में टेलीकॉम मार्केट में छह महीने के मुफ्त ऑफर के साथ मुफ्त सिम का भी वितरण किया था। इसके साथ ही जियो ने कम से कम कीमत वाले ग्राहकों के लिए प्रस्तुत किए गए हैं। हालांकि जियो समय से पर ग्राहकों को मुफ्त डेटा उपलब्ध करा रही है। यही नहीं, जियो ने निन्यानवे रुपए प्रतिदिन दी जाने वाली प्राइम मेंबरशिप को भी पिछले साल की तरह इस साल भी उपलब्ध कराया है। रमजान का महीना चल रहा है, इसमें से आज आपको जियो के रिचार्ज करने के बारे में आपको बता रहे हैं, जिसमें से इस महीने में रिचार्ज करने पर अगले साल 2020 तक बार बार के रिचार्ज कराने से झंझट से छुटकारा मिल जाएगा। जियो के इस रिचार्ज में ग्राहकों को तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए सभी सुविधाओं का लाभ मिल रहा है। इस जियो की कीमत सोलह सौ निन्यानवे रुपए रखी गई है, जिसमें अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग और इंटरनेट डेटा भी शामिल है। जियो ग्राहक के लिए इस रिचार्ज में अनलिमिटेड लोकल और एसटीडी वॉइस कॉलिंग, क्योंकि ग्राहकों के डेली का एक दशमलव पाँच जीबी डेटा उपलब्ध कराया जाएगा। इस रिचार्ज में डेली के 100 एसएमएस के अलावा जियो की प्राइम मेंबर ऐप के सब्सक्रिप्शन मुफ्त में उपलब्ध कराया जा रहा है। इस रिचार्ज के बाद जियो ग्राहक अगले साल 2020 तक सभी प्रकार के रिचार्ज से छुटकारा पा सकेंगे।